दोस्तो आज कल बीमारी बहुत ज़्यादा चल रही है तो बीमारी से दोस्तो अगर आप लोग को बचना है तो मेरे वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरूर किजेगा कि अच्छा अच्छा जनकारी हम ऐसा इस चैनल के माध्यम से मिलती है सवाल नमबर एक जिनको बार-बार सर्दी जुकाम होती है उनको क्या करना चाहिए दोस्तो नहीं चानते हैं तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरूर किजेगा मेरे भाई मेरे दोस्त दोस्तो इसका सई अंसर है ठंधा समान से बचना चाहिए ठंधा समान बहुत ही कम खाना चाहिए जिन लोग को बार-बार सर्दी जुकाम होती है उनको और रात के समय में सुसुम पानी का सेवन जरूर करना चाहिए थोड़ा सव आधा चमच नमक डाल करके दोस्तों सवाल नमबर दू लगतार कीतना दिन अम्रूद खाने से सर्दी जुकाम सरीर में पकर लेता है दोस्तों अगर आप लोग नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा दोस्तों इसका साही अंसर है पान से छे दिन तक लगतार अम्रूद खाने से सर्दी जुकाम खासी बुखार पकर लेता है तो बहुत सभी पैसा खर्च हो जाती है इसके बाद भी लीबर और आते पूरा खराब हो जाती है इसलिए आप लोग से रिक्वेस्ट है कि ज्याद सब्सक्राइब जरूर कीजेगा मेरे दोस्तों इसका साही अंसर है दही खुब खाना चाहिए दोस्तों आखों की रुष्णी आच्छा रखने के लिए जो लोग दही का सेवन कम करते हैं उन्हीं लोग को आख जुहाए खराब हो जाती है क्योंकि बिटामिन आच्छा मिलता है तो आखों की रुष्णी आच्छा रहती है सवाल नमबर चार बच्चे लोगों की सेहत कमजोर क्याँ होती है दोस्तों अगर आप लोग नहीं जानते हैं ऐसे जनकारी तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरूर किजेगा दोस्तों इसका सरी अंसर है बच्च्पन में बच्चे लोगों को दूध नहीं भरपूर मिलने के कारण सेहत कमजोर हो जाती है वहीं जो बाचा है उसकी हाइट भी कम हो जाती है इसलिए दूध ज्यादा मात्रा में उनको खिलाना चाहिए दोस्तों सवाल नमबर पांच चाना की सबजी कीस मौसव में ज्यादा फायदा करता है दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब मेरे दूस्त तुरंत और जल्दी कीजेगा दोस्तों इसका सही अंसर है गर्मियों के मौसव में ज्यादा फायदा करता है चाना की सबजी जिन लोग को पेट में गैस बनती है उनको चाना की सबजी उबाल करके खुब खाना चाहिए और उबालने के बाद में थोड़ा सा नमक डाल दें उसके बाद में खाए आपकी पेट की गैस बिल्कूल नहीं बनेगी थैंकि दूस्तों